इस चक्रे योग माया मुखाश्रित बिल्कुल साफधानी से सुनियेगा रास लोग रास का नाम सुनते ही अपने मन में नृत्य की भूमी का प्रकट कर लेते हैं नृत्य पर नहीं होता रास का मतलब नृत्य नहीं होता मैं कथाओं मैं कहा करता हूं आप जब भगवत मिलन की प्राप्ति के प्रयास करते हो आप ठाकुर जी से मिलना चाहते हो उसके जितने भी प्रयास हैं वो सब रस कहलाते हैं लेकिन आपकी भक्ती से प्रसंद हो के ठाकुर जी अनुग्रह कर दें और ठाकुर जी आपके पास आजाएं वो रास कहलाता है जैसे कई लोग यहां पर ऐसी भावना उनकी ती मैं पहले दिन कहाता ना कि गिर्धरलाई जी नाजाने किन-किन लोगों के लिए आएं हैं यहां पर साथ दिन में पता चलेगा और जनके आम रुके हैं उनको अनुबवर्य हो रहा होगा कैसे-कैसे लोग कैसे कैसे वईशनव के लिए ठाकुर जी पधारे है कल कथा की बात है कल एक वैशनव आये थे इन दौर के पास से उनको कल नाध द्वारा जाना था श्री नाध जी दर्शन करने लेकिन किसी बहुत विशेश कारी की वज़े से वो कल नाध द्वारा नहीं जा पाए तो विचारे व्यथित थे तो बोले की ठीक है खंडवा में कथा चली माराज जी वहीं चले जाएं तो महराज जी रस्ते में आप कथा में कहते हैं कि आप मन में सोचलो वैसा कुछ हो जाए तो समझो की ठाकुर जी आप से प्रसंद नें मैंने मन में विचार किया कि ये लाल जी हम नात द्वारा तो नहीं जा पाए पर हम कथा में आ रहे हैं आज करपा करके आप दर्शन दे दो मारा जी हम आके बैठे ही थे और आप बोले कि आज गर्दर लाल जी कथा में आ रहे है बोले मुझे नहीं पता था कि आज लाल जी को आना है बोले हम तो बस विचार करते हुए मारग में आ रहे थे और इतने में ठाकुर जी पधार गए इस स्थिती को कहते हैं रास रस का मतलब है कि आप ठाकुर जी के पास जाने के लिए बैठे हो आप ठाकुर जी की प्राप्ति के लिए प्रयास कर रहे हो योजनाएं बना रहे हो ठाकुर जी की प्राप्ति की सारी परकल्पनाएं आप सिद्ध कर रहे हो वो रस है लेकिन आप से मिलने के लिए ठाकुर जी योजना बना रहे हैं वो रास है भक्ति का पत कई लोग मुझे कहते हैं आपकी व्यास्पीट का नाम भक्ति-पत पत का मतलब होता है मार्ग तो इस पक्ति-पत के डेश्टिनिशन क्या है इसका गंतव भी क्या है तो मैं उसके यही कहता हूं कि यह यात्रा रस से शुरू हुई है रास तक जानी चाहिए अभी हम प्रयास कर रहें ठाकुर्जी से मिलने का हम प्रयास कर रहें उनके दर्शन का हम प्रयास कर रहें उनकी प्राप्ति का लेकिन हमारी भक्ति की एक दिन इस्थति ऐसी हो जाए कि हम प्रयास ना करें ठाकुर्जी प्रयास करें यह समझो रास यही अंतर है रस और रा और ये भागवत की कथा, वैश्णवों का संग, तीर्थ यात्रा ये सब रस हैं जब हम अपने गुल्लों को इन रस में डुबाते हैं तो रस गुल्ला बन जाते हैं और जब रस गुल्ला बन जाते हैं तब हमारे रस की सुगंधी से ठाकुर जी प्रसंद नौ के किसी दिन हमारे रस गुल्ला को मुख में लेके उसका अस्वादन कर लेंगे, ये रस गुल्ला रस और रास हमारे उत्तर प्रदेश में एक भगवान के भक्त थे, उनका नाम था सूरत ध्वज, क्या नाम था? सूरत ध्वज शंडीला एक जगे है वहां के वे निवासी थे वरंदावन के श्री मदन मुहनलाल जी के परम उपासक थे सूरत द्वज्जी तो सूरत द्वज्जी एक बार मन में विचार कर रहे थे वो ले कि क्या करें ठाकूर जी की बड़ी याद आ रही है लेकिन काम बहुत हैं अभी मैं जान ही पाऊंगा बहुत ध्यान से सुनियेगा तो सूरत द्वज्जी ने क्या किया देखा कि गन्ने की खेती हो रही है और गन्ना अब कट करके रसका गुड बनाया जा रहा है उतर प्रदेश में उमध्य प्रदेश के भी कई छित्रों में गन्ने का गुड बहुत बढ़िया बनता है तो बढ़ा ताजा ताजा गुड बन रहा था सब जगें तो सूरत द्वज्जी ने क्या किया एक दुकान पर जाकर के एक दुकानदार से कहा बहिया सुनो दो बैल गाड़ी भर करके गुड हमको व्रंदावन पहुचवाना है उसका क्या खर्चा आएगा सब हमको बताओ दुकानदार बोला बोले महराज इतना सारा गुड आप संडीले से व्रंदावन भेजोगे बैल गाड़ियों में भर करके बहुत पईसा लगेगा इससे वड़िया तो किसी आदमी को धन दे करके आधा धन दे करके आप ब्रंदावन भेज दो ब्रंदावन में भी गुड मिलता है मही से खरीद के ठाकुर जी को नवेदित कर देंगे सुरत द्वज्जी बोले नहीं मैं प्रेम करता हूँ ठाकुर जी से ठीक है कि गुड वहां भी मिलता है लेकिन मैं वहां से बेजूँगा जहां मैं रहता हूँ यही तो प्रेम का स्वरूप है मिठाईया तो दुकानों पर मिलती है ठाकुर जी के लिए लेकिन वास्तविक्ता बता रहे हैं आप दुकानों से मिठाई खरीद के ठाकुर जी का भोग लगाने ले जाते हो ठाकुर जी उसको देखकर के कहते होंगा हाँ ठीक हलाओ धर दो लेकिन जब अपने घर में स्व कि वस्तु दी जाती है कि भली उसमें फिर खर्चा कितना भी हो कि सूरत बज्जी ने बढ़िया सुंदर गुड बैल गाडियों में धर्वा करके भिजवाया और गुड की बैल गाड़ी पहुची अर्ध रात्री में व्रंदावन और जैसे व्रंदावन पहुची मदन महुण जी के मंदर के भार मंदर बंदो चुका था पुजारियों ने कहा बोले बहुची सुवे तक प्रतिक्षा करो सुवे मंदर खुलेगा तब गुड भीतर जाएगा लेकिन भीतर बैठे मदन महुण लाल जी बेचैन हो गए और जैसे ही पुजारी जी सोने के लिए गए मुखिया जी शेहन में गए स्वपन में श्री आप रोकियों रहे हो कोई पीडा मेरो बहुत जोडते गुड खावे को मन कर रहो है जैजे अभी संडीले से गुड आये आपके लिए लेकिन सुवे तक ने प्रतिक्षा कर लो अब तो रात्तरी शेहन को समय है गयो है सुवे चार बजे आपकी मंगला होगी मंगला के कि आज बिचारों जैसे तैसे यहां पहुंचो रात्तरी में अब तुम मुझे और प्रतिक्षा कर भी कि कह रहे हो तुम कह रहे हो सुवे तो को और प्रतिक्षा करूं मैं कि अगर तुम मेरे सच्चे प्रेमियो तो अभी आओ मंदर खोलो गुड़ भीतर लाके खीर बनाओ गुड़ की मुको अभी पवा इसको कहते हैं रास यह रस नहीं है अपने भक्त की प्रेम इस्थती को ठाकुर जी स्विकार करने के लिए लालायत हो उसको रस कहते है रस और रास श्यसुक्देव जी महराज वरणन करते हैं कि ठाकुर जी के साथ गोपियां रास बिहार करने को आतो रहें तब तो वो रस बिहार कहलाता लेकिन यह रास बिहार इसलिए क्योंकि ठाकुर जी आतो रहें गोपियों के साथ रास नृत्य करने के लिए उनसे मिलने के लिए गोपियां आतुर होती हैं तो रस बिहार कहलाता लेकिन ठाकुर जी आतुर हैं इसलिए रास बिहार रस और रास में ये अंतर है भगवान ने गोपियों का जब चीर हरन किया था तब चीर हरन के समय पर ठाकुर जी ने गोपियों को आस्वासन दिया था कि शरद पुरुणमा की रात्त्री पर हम आपके साथ बिहार करेंगे आज शरद पुरुणमा की रात्त्री होई सब गोपियां अपने अपने कारियों में रत हैं अपने अपने कारियों में व्यस्त हैं तभी शरद पुरुणमा के चंद्रमा का उदय होने लगा का शाय kicking का समय के जिए जिए चंदर उग रहे हैं त्यों ट्यों गोपियों का हीड़़ मचल रहा है कि आज शरद पुर्णमा है आज के दिन का ही नियोता दिया है श्री कृष्ण ने मिलने के लिए बंधवों पहले मैं कुछ बातें क्लियर कर दूँ ये गोपियां साधारण नहीं है शृती रूपा इस्मृती रूपा वेद जन्या गोपियां है ये कोई सामान्य स्त्रिया नहीं है ये ठाकुर्जी की प्रितिक्षा वर्षों से कर रही है युगों से कर रही है ये त्रेता युग के दंडकारिन वनके संत हैं जो अपनी तपस्या के प्रभाव से ब्रच की ग ने लीला मत समझिएगा बहुत बड़ा अपराद लगेगा नहीं तो और यह अपराद प्रगट ना हो उसके लिए बहुत ध्यान पूर्वक और निश्काम भाव से इस संपूर्ण संपूर्ण व्यवस्था को सुनिएगा ठाकुर्जी के साथ रास बिहार करने वाली जितनी भी गोपियां हैं उन गोपियों की आयू 6 वर्स से लेकर के 120 वर्स तक है मतलब ठाकुर्जी के रास बिहार में 6 वर्ष की भी गोपी है और बिनादात वाली अम्मा भी गोपी है जटने प्रेम से छेंडें। या सब गोपिया प्रेम आतर हूएं। तो सअंहर नई है। सब्वेव्य वं सकते प्रोण़ी एक अपने अपने घरों में बैठी है। तबी श्रत्मडेम का चंद्रमां तडीत हुआ। थाकूर जी वन में गये। कदम ब्रक्ष के नीचे बैटकर कि जैसे ही अपनी वंशी को अपने अधरौण पर रख करकर प्रानपिरोए बाजने लगी वंशी वृंदावन में और वन्शी का नाद जैसे ही ब्रच की गोपियों के कर्ण रंद्र में पड़ा दोड़ने लगी भागने लगी गोपियां श्री कृष्ण से मलने के लिए बंधों वन्शी तो सब को सुनाई दे रही है